आज के जन्मे जातक सुन्दर सुखी जाएगी इस्थिर्चित्र वाले बुद्धिमान और अस्थाई कारे करने वाले सनेहपुर्ण, मिलनसार, इमानदार और दूसरों को सम्मान देने वाले होते हैं। होते हैं जदि सहयोगी लगन रहा प्रिहस्पती और केतु की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज धनू राशी में चलते रहेंगे जिसके राशिस्वामी प्रिहस्पती देव हैं आज सनी और चंद्रमा की यूती धनू राशी में बनी रहेगी तक ज़्यादा प्रभावित होंगे और सकारादम कुर्जा में कमी का संकेत मिलता है मेश राशी के जातकों के लिए स्वास संबंधि सावधानी रखनी चाहिए हलाकि कारेश्चित में मेहनत की प्रबृति बनी रहेगी और मन मुताविक काम हो सकता है ब्यावसाई की योजना का विकास होगा और उससे संबंधित मामलों में सहयोग भी मिलता रहेगा सरकारी कामकाज में भी लाव संबह है और नई कारी योजनाओं की प्रिष्ट भूमी तैयार होगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा प्रबल उर्साह और कारे उर्जा बनी रहेगी मगर मानसिक दबाओ माता के स्वास्त की चिंता मधूर संबंधों में कमी और पैर के घुटनों में तकलीफ संभावित है विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा मगर वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिष राशिके जात्कों के लिए स्वास्संबंधी सावधानी रखनी चाहिए शनी चंद्रमा की यूती आठ्वे घर में धैर संयम और स्वास संबंधी सम्वेदिन सिलता का संकेत देता है द्रिष निश्चय और कारी उर्जा मानसिक अस्तर पर प्रभावित होगी निजे संबंधों में तनाव और अंचाही यात्रा का योग भी बनता है अर्थिक लाव की स्थिती सामाने रहेगी आजी विका से संबंधित कारियों में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी मगर आप अपने बुद्धी कोशव से संगर्ष और प्रतिकूल परिस्थितियों को आसान और सूलव करने में सक्षम रहेगे संथान संबंधि मामलों में अनकूलता बनी रहेगी बिद्याथियों को अध्यापन में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मित्वन राशी वाले जात्कों के लिए कारिछित में निरंतरता बनी रहेगी मगर हर काम में प्रयास अथिक करना पड़ेगा सकाराग्म क्वेरणा मिलती रहेगी मगर उत्सा प्रभावित रहेगा साजेदारी के लाफदायक प्रस्ताव सामने आएंगे मगर कुछ काम संबन होने में देरी हो सकती है करकराशी के जातकों के लिए कारेच चेदर की प्रयरणा बनी रहेगी उत्साह और कारेशंता में बिद्धी होगी, नए प्रस्ताव और नई कार्योजनाव में लाव मिलेगा, आथिक लाव की इस्तिती अनकूल रहेगी, स्वास संबंधी मामलों में सावधानी अपेक्षित है, पाचनतंत और पेट के नीचले हिस्से में जटिलताएं संभावी साजेदारी के कामों से लाव होगा और कुछ कामों में नकारात्मक विचाधारा, उत्साह की कम्मी और विशाद की इस्तिती भी संभावी थे, वाहन चलाने में सावधानी बरते हैं, बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा और सिक्षा प्रतियोगता में स सकारात्मक प्रेरणा जारी है, सूर्य आपकी राशी पर चल रहे हैं, काम करने के प्रती जड़ी विश्वास और सकारात्मक उत्साह कायम रहेगा, आथिक लाव सामाने रहेगा, मगर सनी चंद्रमा की यूती पहल करने की प्रवरित्ती को प्रभावित करेगी, स्वास संबंधी जटिलताएं, संभावित हैं, कमर और पेट संबंधी संमस्याएं, हो सकती हैं, विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, अधेन अध्यापन में सफलता मिलेगी और सहयोग मिलता रहेगा, नयायाले या वाद्विवाद संबंधित मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और वैवाहिक प्रस्ताव अनकूल रहेगे। मामले को नियंतित करने में सफल रहेंगे। नई कारियोजनाओ और निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है। विद्याथियों को अध्याथियों को अध्यापन में मेहनत के अनुरूप सफलता हासिल होगी, मगर स्वास संबंधि मामलों में सावधानी रखनी चाहिए। विभाग और अधिकारियों का सहियोग बना रहेगा। आप अपने लक्ष तक पहुँचने में सफल रहेंगे। मगर कारेच छित्र में संगर्ष की स्थिती और मानसिक चिंता संभावित है। और कुछ कामों में डावसाइक विवाद और धन हाने भी संभव है। मगर साजेदारी लावदायक रहेगी। संतान समंदी सुख समाचार मिल सकता है और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा। ब्रिश्यक राशी वाले जात्मों को धैर और संयम से काम लेना चाहिए। सनी चंद्रमा की यूती दूसरे भाव में और राहु बुद्ध की यूती भाग भाव में बनी है। परिश्थितियों के उनसार मानसिकता में सुधार और माड़ी में मधूरता, कारे छेतर में सफलता दिलाने का काम कर सकती है। आर्थिक लाव सामाने रहेगा, साजेदारी लाव रायक रहेगी और कारे छेतर का विस्तार होगा। वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, मगर स्वास संबन्धी जटिलताओं का संकेत मिलता है। विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा, मगर संतान संबन्धी चिंता और कुछ कामों में अचानक बाधा भी संभावित है। धनू राजिके जातकों को आथिक लाभ और कारेचित से संबन्धित उचित दिशा निर्देश की प्रेरणा मिलती रहेगी, दिष्छा सक्ती के साथ मेहनत करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी। मगर त्वरित भावावेश में आने की मानसिकता भी संभावित है। वाणी की मिर्दूलता के साथ अपने उपर नियंत्रण रखना चाहिए। नवीन का रियोजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और प्रतियोगी भावनाव बनी रहेगी। यात्रा संभावित हैं। स्वास संबंधी साथ वाहन साथानी से चलाएं। विद्याथियों को सिक्षा प्रतियोगिता में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित हैं। प्रयास जारी रखें। मकर राशी के जातकों के लिए कार संबंधी भागदोड, अनावशक यात्रा और अनावशक खर्च से संबंधित मामले संभावित हैं। चंद्रमा के केतु के नक्षत्र में होने और सनी की यूती, कार छित्र में कमी मानसिक दबाव और नेत्रित करने की चमता प्रभावित होगी। हाला कि आर्थिक लाव की इस्तिती सामाने रहेगी। मगर बुध राहू के साथ में भाव में होने से पारिवारिक तालमेल में कमी संभव है नीजी निवेश और साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा मगर विभागी करमचारियों को उचित दिशा निर्देश मिलता रहेगा और स्वास संबंद्री आवसक साउधानी रखनी चाहिए वहां साउधानी से चलाएं और चिकित सखी य अध्यापन में अभ्यास जारी रखें सफलता संभावित है कुम राशी के जात्कों के रुके हुए कामों में गती आएगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर आर्थिक लाव की इस्तिती में फोड़ी देरी या नुकावट संभावित है हाला कि आपके प्रयास करने की चमता और बुद्धिक और सल का इस्तेमाल सकारात्मग रूप से जारी रहेगा प्रतियोगी भावना विक्षित होगी कारेच्षत की अनकुलता बनी रहेगी और नय प्रस्ताव के लिए सहयोग मिलता रहेगा मगर अनावर्षक विवाद संभावित है और स्वाष पेक्षित है वहन सावधानी से चलाएं विद्याथियों के लिए आजका दिन सहयोगी रहेगा आध्याद्यापन में सफल्ता संभावित है मीन राषी के जातकों के लिए आय संबंधी मामलों में सहयोग, आर्थिक पक्ष में मजबूति और रुखे हुए काम के संपन कराने का संकेत मिलता है मगर शनी चंद्रमा की यूति से कामों में औरोध हर उत्साहिंता की इस्थिती संभावित है सम्बंदित मामलों में अनावस्य खर्च और यात्रा की सम्भावना भी बनती है फिर भी आर्थिक लाख सामाने रहेगा मन में नकारात्मक भाव ना आने दें और आत्मिश्वास को बनाई रखें स्वास सम्बंदी मामलों में सावधानी अप्यक्चित है वाहन सावधानी से चलाएं विद्यार्थी अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमशिवाए